Hello everyone, welcome to ENGINEER'S POINT। पिछले क्लास में हम पढ़े थे फ्लोर। फ्लोर में जितने भी तरह के फ्लोर थे, कंक्रीट का फ्लोर, ग्लास का, टाइल्स का, मार्बल का, वो सारे सारे टाइप के फ्लोर को एक ही में हम क्या कर दिए थे, बहुत ही सटीक तरीके से बताए थे। आज हम पढ़ेंगे रूफ यानी कि छत। यदि आप फ्लोर पढ़ लिए तो समझिए रूफ पढ़ लिए, यदि आपने रूफ पढ़ लिया तो समझिए फ्लोर पढ़, फ्लोर पढ़ लिए, क्योंकि इन दोनों में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है, लगभग में दोनों एक ही तरह का, लगभग में एक ही तरह का। देखिए फर्श और छत का काम अलग-अलग है, उसका बहुत सारे डिफरेंसेस है, लेकिन बनाने का तरीका हम कह रहे हैं, बनाने का तरीका लगभग में एक ही तरह है। अभी आपको यकीन हो जाएगा, जो हम ड्राइंग बनाएंगे उसमें बहुत ज़्यादा याद करने की ज़रूरत नहीं है। आप जानते हैं कि 3rd Semester में मैक्सिमम चीज़ें याद की जाती है, लेकिन आप छत याद किए तो समझिए फर्श याद हो गया, फर्श याद किए तो समझिए छत याद हो गया। तो बनाने से पहले हम देखेंगे छत के बारे में कि छत कितने प्रकार के होते हैं। तो छत जो होते हैं ना, रूफ हमको पढ़ना है। रूफ तो बहुत प्रकार के होते हैं, लेकिन मटेरियल के अनुसार जो हमको पढ़ना है वही हम लिख रहे हैं। मटेरियल के अनुसार छत होते हैं दो तरह के। मटेरियल के अनुसार छत कितने तरह से मिलते हैं, दो तरह से मिलते हैं। एक होता है आपका आरसीसी का रूफ, एक क्या होता है मेरे लाल, आरसीसी का रूफ, और दूसरा क्या होता है भाई, आरबीसी का रूफ। क्या होता है आपका, आरबीसी का रूफ होता है। ठीक है, पहला होता है आरसीसी का छत, दूसरा क्या होता है आपका आरबीसी का छत। ध्यान दीजिएगा। अब आरसीसी मतलब रीइंफोर्समेंट सीमेंट कंक्रीट का छत, आरबीसी मतलब रीइंफोर्समेंट ब्रिक कंक्रीट का छत। एक बात याद रखिएगा, छत क्या होता है ना, छत के नीचे कोई सपोर्ट नहीं होता तो छत मुड़ सकता है। छत क्या हो सकता है, मुड़ सकता है। और जो भी मेंबर मुड़ने का चांस रहेगा, है ना, जिस मेंबर में मुड़ने का चांस रहेगा उसमें हम छड़ को डालते हैं। ठीक है, अभी आप लोग 3rd Semester में, अगले सेमेस्टर फोर्थ में जाएंगे तो चीज़ें समझ जाएंगे। तो ये हो जाएगा आपका आरसीसी का रूफ, ये क्या हो जाएगा आपका आरबीसी का रूफ। आरसीसी मतलब जो आप जनरली छत देखते हैं कि छत पे, छत पे सबसे पहले पटरी बिछा दिया जाता है और उस पर छड़ को लगा दिया जाता है, छड़ को लगा दिया जाता है। उसके बाद मशीन से कंक्रीट मिक्सर आता है, कंक्रीट मिक्सर से क्या करते हैं, मिलाते हैं। क्या मिलाते हैं भाई, कंक्रीट मिक्सर से मिलाते हैं और उसके बाद उस पर ले आकर के बिछा देते हैं, किस पर, छत पे। तो हो गया कंक्रीट का फर्श। इसमें क्या होता है, सीमेंट होता है, बालू होता है, गिट्टी होता है, पानी के साथ मिला करके और ले जा करके बिछा देते हैं। तो आरसीसी मतलब रिइंफोर्समेंट सीमेंट कंक्रीट है ना, रिइंफोर्समेंट मतलब छत, छड़ हो गया और यहाँ क्या हो गया, सीमेंट कंक्रीट का छत। लेकिन यहाँ क्या है, रिइंफोर्समेंट ब्रिक कंक्रीट। यहाँ क्या है मेरे लाल, रिइंफोर्समेंट ब्रिक कंक्रीट, यानी रिइंफोर्समेंट तो छड़ हो गया आपके लिए, जबकि ब्रिक और कंक्रीट क्या हुआ कि थोड़े थोड़े दूरी पर ना, देखिए थोड़े थोड़े दूरी पर हम क्या रखते हैं, ईंट को रखते हैं। देखिएगा थोड़े थोड़े दूरी पर क्या रखते हैं हम, ईंट को रखते हैं और ईंट के जो बीच में गैप मिलता है उसी में छड़ को रखे रहते हैं। अभी हम बनाएंगे ड्राइंग, आज नहीं बनाएंगे, आज हम आरसीसी का छत पढ़ेंगे, कल हम पढ़ेंगे आरबीसी का छत, ठीक है। तो कल के ड्राइंग में जब हम आरबीसी का छत पढ़ाएंगे तो फिर आपको चीज़ें क्लियर हो जाएंगी जब हम बताएंगे। तो ऐसे मोटा मोटा बता रहे हैं कि जब बहुत सारे एक ईंट को एक ईंट को ईंट को रखे हैं, उस ईंट के बीच में गैप रहेगा, उसी गैप में छड़ें आई हुई है, उसी गैप में क्या आई हैं, छड़ें आई हुई हैं, इधर से भी आई हैं, इधर से भी आई हैं, और उसी गैप में कंक्रीट को भरते हैं। लिखिए रिइंफोर्समेंट ब्रिक कंक्रीट। भाई ईंट को रखे हैं, ब्रिक को रखे हैं, ब्रिक के बीच में जो गैप है उसी में छड़ को रखे हैं और उसी में कंक्रीट को भी भरेंगे, तो उसे कहेंगे रिइंफोर्समेंट ब्रिक कंक्रीट। बाकी डिटेल में कल हम फिगर बनाएंगे तो दिखेगा। आज हम किसका बनाएंगे, आरसीसी रूफ। यही दोनों छत आपको पढ़ना है, छोटू छोटू से लेक्चर होंगे, दो दो खत्म हो जाएगा, ठीक है। क्या हमको पढ़ना है, आरसीसी का रूफ, है ना। क्या पढ़ना है मेरे लाल, आरसीसी का रूफ, है ना। आरसीसी का क्या हो जाएगा आपका, छत हो जाएगा। क्या हो जाएगा आपका, आरसीसी का छत। ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन वही आएगा, वही कौन सा, जैसा क्वेश्चन आपका आया था फर्श में, फर्श में कि 30 सेंटीमीटर दीवार के लिए फर्श, इसका फर्श बनाइए, जो भी फर्श दे दे। या जैसे नींव में क्वेश्चन था 30 सेंटीमीटर दीवार के लिए स्प्लिट फुटिंग फाउंडेशन बनाइए, वैसा ही क्वेश्चन इसमें आएगा। दीवार की मोटाई 30 सेंटीमीटर दे देगा, बहुत खुश होगा तो। लेकिन अभी तक यही देखा गया है कि कुछ नहीं देता है, सीधे सीधे कहता है कि आरसीसी का छत बनाइए। हाँ, बस क्या कहेगा, आरसीसी छत का क्रॉस सेक्शन बनाइए, ऐसा सिंपल कह देगा। तो हम मान लेंगे, हम क्या लेंगे भाई, मान लेंगे, क्या मान लिए कि वाल थिकनेस, वाल थिकनेस कितना ले ले रहे हैं हम, वाल थिकनेस 30 सेंटीमीटर ले ले रहे हैं। वाल थिकनेस कितना ले ले रहे हैं, 30 सेंटीमीटर, ठीक है। चलिए हम ड्रा करना शुरू करते हैं, है ना। स्केल, स्केल, स्केल तो समझिए कि जान है आपका ड्राइंग का। स्केल कितना हो जाएगा आपका, एक संबंध है 10 का क्या हो जाएगा आपका, स्केल हो जाएगा। स्केल क्या हो जाएगा, एक संबंध है 10 का हो जाएगा स्केल, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा, जहाँ जब हम फर्श बनाए थे या, या फाउंडेशन बनाए थे तो नीचे से एक लाए थे, देखिए नीचे से एक दीवार लाए थे, है ना। फाउंडेशन जब बनाए थे तो नीचे से क्या किए थे हम, एक दीवार लेके आए थे और कंटिन्यूअस किए थे। अब वही कंटिन्यूअस से इसको उठा देना है, जहाँ कंटिन्यूअस किए थे ना मेरे लाल, वहीं उसी कंटिन्यूअस से इसको क्या कर देना है, उठा देना है। देखिएगा उसी कंटिन्यूअस से क्या किए हैं, इसको हम उठा दिए हैं जहाँ कंटिन्यूअस किए थे। क्या कहना चाह रहे हैं, यही कहना चाह रहे हैं कि यहाँ क्या बना दिए, देखिए यहाँ क्या बना देंगे हम, कंटिन्यूअस का सिंबल बना देंगे।
यहाँ क्या बना देंगे हम, कंटिन्यूअस का सिंबल। देखिए यहाँ क्या बना दिए हम, कंटिन्यूअस का, यहाँ क्या बना दिए हम, कंटिन्यूअस का सिंबल हो गया। अब याद करिए छत, सॉरी, जब हम क्या बनाए थे, फाउंडेशन बनाए थे, तो फाउंडेशन बना करके ऊपर कंटिन्यूअस किए थे हमको, क्यों? क्योंकि हम इंटरेस्टेड कहाँ से, नीचे इंटरेस्टेड से फाउंडेशन में। इसमें क्या बनाएंगे, छत में हम कहाँ फोकस करेंगे, ऊपर, तो यानी नीचे का कंटिन्यूअस। देखिए जैसे नींव बनाया था, नींव में ऊपर हम इंटरेस्टेड नहीं थे, कंटिन्यूअस कर दिए। इसमें छत में नीचे इंटरेस्टेड नहीं है तो नीचे क्या कर दिए, कंटिन्यूअस, यानी जहाँ आया था वहीं से हम शुरू कर देंगे ऊपर, ठीक है, जहाँ आया था वहीं क्या कर देंगे हम, शुरू कर देंगे ऊपर के साइड में। थोड़ा ऊपर चलिएगा, इतना चलना है कि अच्छा लगे, ठीक है, इतना जब कंटिन्यूअस हो गया तो कितना भी चल सकता है, लेकिन इतना लंबाई चलना है कि अच्छा लगे, ठीक है, है ना। एक क्या हो जाएगा आपका दीवार। अब देखिएगा भाई, हम छत बनाते कैसे हैं, हम कह रहे हैं कि छत बनाते कैसे हैं, तो जैसे ही दीवारें तैयार होती हैं, दीवारें तैयार होती हैं, उस पर क्या करते हैं, पटरी बिछाते हैं। उस पर क्या करते हैं मेरे लाल, पटरी बिछाते हैं, है ना, जैसे शटरिंग कहते हैं, शटरिंग कहते हैं। उसके ऊपर क्या बिछाते हैं, छड़ को बिछाते हैं, और क्या करते हैं, ऊपर से हम ढलाई कर देते हैं, ऊपर से क्या करते हैं, ढलाई कर देते हैं, ठीक है। तो देखिए एक कैसे दिखता है, देखिएगा, ये हो गया दीवार भाई, ये हो गया दीवार, दीवार चारों चारों तरफ से रहेगा, ये हो गया छत, है ना। देखिए ऐसे काटेंगे, जब काटेंगे, जब काट कर देख रहे हैं, देखिए जब काट करके देख रहे हैं भाई, है तो इधर भी दीवार, इधर भी दीवार रहेगा ना, इधर भी दीवार रहेगा, लेकिन जब काट करके जब इधर का हटा देंगे तो क्या दिखेगा, इधर दीवारें दिखेंगी, इधर क्या दिखेंगी, दीवारें। और दीवारें देखने के बाद देखिए छत भी तो कटा है भाई, इधर तो मान लीजिए कुछ था, इधर चारों तरफ दीवार रहेगा ना, चारों तरफ दीवार रहेगा। तो इधर क्या किया, जब इधर काट करके इधर हटाए हैं तो दीवार की मोटाई दिखाई दे रही है, और देखिए छत कट रहा है। छत में क्या क्या मटेरियल डाला गया है सारा दिखेगा, है कि नहीं, छत में कौन कौन सा मटेरियल डाला गया है सारा दिखेगा। उसके साथ साथ क्या दिखेगा कि ये छ-, ये जो छत है ना, दीवार पर कितना चढ़ा हुआ है, दीवार पर कितना चढ़ा हुआ है वो भी दिखेगा। ये छत पूरी लंबाई में दिखेगा, जितनी लंबी आपका घर रहेगा, है ना, या फिर कहें जितना लंबा रूम रहेगा, लेकिन हमको पूरी लंबाई दिखाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो जो मटेरियल मोटाई में मटेरियल जो जो इसमें पड़ गया वो तो पूरी लंबाई में पड़ा रहेगा। तो फर्श को ले जाके जैसे हम कंटिन्यूअस किए थे उसी तरह छत को ले जाके क्या करेंगे, कंटिन्यूअस कर देंगे, ठीक है ना, ठीक है भाई। चलिए इन्हें सबसे पहले क्या बिछाएंगे, ध्यान दीजिएगा, 10 या 15 सेंटीमीटर मोटा, देखिएगा ये 30 सेंटीमीटर है, ये कितना सेंटीमीटर है मेरे लाल, ये है आपका 30 सेंटीमीटर, ये कितना है, 30 सेंटीमीटर, ठीक है, है ना, कितना है, 30 सेंटीमीटर है, ठीक है। क्या आ जाएगा आपका 30 सेंटीमीटर, कितना सेंटीमीटर हो जाएगा आपका, 30 सेंटीमीटर, ठीक है।
अब क्या करेंगे भाई, तीस सेंटीमीटर, बीस सेंटीमीटर अंदर आएंगे, कितना, बीस सेंटीमीटर अंदर आएंगे और आगे बढ़ जाएंगे, बीस सेंटीमीटर अंदर आएंगे और आगे बढ़ जाएंगे। ठीक है भाई, बीस सेंटीमीटर अंदर आएंगे और आगे बढ़ जाएंगे। अब कितना आगे बढ़ना है, हाँ? <laughs> भाई तिरछा जा रहा है भाई, है ना, एकदम टेढ़ा छत बन जाता भाई। ठीक है, ये ठीक जा रहा है, है ना। कितना आगे बढ़ेंगे भाई, हम कह रहे हैं कंटिन्यूअस कर देना है, तो जितना मन करे उतना, लेकिन उतना बढ़ना है कि थोड़ा सुंदर लगे, इतना बढ़ जाना है कि थोड़ा सा सुंदर लगे, बाकी आप कितना भी बढ़ सकते हैं, है ना। ठीक है, इधर क्या बना देंगे हम, कंटिन्यूअस बना देंगे, हो जाएगी चीज़ें समझ आ रही। कितना सेंटीमीटर इधर आए भाई, बीस सेंटीमीटर आए हैं। कितना आए हम, बीस सेंटीमीटर। ठीक है, कितना आए हैं, बीस सेंटी, बीस सेंटीमीटर। कितना आ गए हैं, बीस सेंटीमीटर। ठीक है, उसके बाद देखिए, उसके बाद हम क्या बनाएंगे, जो हम कर रहे थे ढलाई करते हैं आरसीसी। ठीक है ना, देखिए आरसीसी बना रहा है। ठीक है भाई, क्या बना देंगे, आरसीसी। अब इसमें आरसीसी का सिंबल दर्शाइए, त्रिभुज बनाइए, है ना। हम थोड़ा कम ही बनाते हैं क्योंकि हम ज़्यादा बनाने लगेंगे तो टाइम वेस्ट ज़्यादा लगेगा, है ना। और ये बहुत चीज़ बड़ी चीज़ नहीं है, आप लोग बनाइएगा ज़्यादा। उसके बाद क्या कर देंगे, इस तरह कर देंगे। सबसे पहले यही रहता है आरसीसी, है ना। ठीक है, अब देखिए इसमें छह डालेंगे, लेकिन अभी इतना ही है। ये क्या चीज़ है भाई, कितना मोटा रहेगा ये, ध्यान दीजिएगा, ये कितना मोटा रहेगा, ये नीचे भी लिख सकते हैं, इधर भी लिख सकते हैं। ठीक है, जैसे हम फर्श में लिखा था, है ना। तो लिखेंगे आप इसको क्या कि दस, बारह या पंद्रह सेंटीमीटर थिक, थिक RCC_SLAB। क्या लिखेंगे, RCC_SLAB। दस, बारह या पंद्रह सेंटीमीटर मोटा आरसीसी का स्लैब, एक संबंध है, दो संबंध है, चार। कितना हो जाएगा आपका, एक संबंध है, दो संबंध है, चार RCC_SLAB। अब देखिए इसके ऊपर क्या करेंगे, इसको ढालने के बाद क्या करेंगे हम, जो बिटुमिन होता है, अरे बिटुमिन जो काला वाला होता है जिससे रोड बनता है, कतरा अलकतरा भी कहते हैं, बिटुमिन जो होता है, है ना, उत्तर प्रदेश में से तो पूर्वांचल में तो कतरा ही कहते हैं उसको। जो बिटुमिन होता है काला वाला है ना, जिससे रोड बनता है, उसको क्या करेंगे, गरम करेंगे। उसको क्या करेंगे, गरम करेंगे, एकदम लिक्विड बनाएंगे और इसी के ऊपर क्या कर देंगे, इसी के ऊपर क्या करेंगे हम, एक, एक परत, एक परत डाल देंगे। क्या करेंगे भाई, इसी के ऊपर एक परत हम क्या करेंगे, डाल देंगे। इसी के ऊपर क्या करेंगे, एक परत डाल देंगे हल्का तरह का। जब ऊपर ठंडा हो जाएगा फिर गरम करेंगे, इसको नहीं अलग से गरम करेंगे और फिर इसके ऊपर एक डाल देंगे। फिर क्या करेंगे, फिर इसके ऊपर एक डाल देंगे। इससे फ़ायदा क्या है, एक कतरा जो होता है ना, उन नमी को, सीलन को रोकता है। किसको रोकता है मेरे लाल, वो क्या करता है, सीलन को, कतरा जो होता है वो सीलन को क्या करता है, रोकता है, है ना। तो दो कोट, दो बार डाले ना, दो कोट लिखेंगे, इसको लेकर आकर इसको लाएंगे, इसको लाएंगे और नीचे लिखेंगे, यहाँ क्या लिखेंगे कि two coat hot bitumen, two coat hot bitumen, दो कोट डाला गया, दो बार डाला गया, हॉट मतलब गर्म बिटुमिन, ठीक है। इसके ऊपर साढ़े सात सेंटीमीटर है ना, एक क्या काम करेगा, एक काम करेगा भाई, सीलन को रोकेगा। तो आपके एग्जाम में आएगा कि एक ऐसा छत बनाइए जो सीलन को रोके, या शीशे का छत बनाइए जो सीलन को रोके। तो समझ जाइए कि एक कतरा लगाना है, नहीं भी कहेगा तो लगाना ही लगाना है, ठीक है। उसके बाद साढ़े सात सेंटीमीटर क्या कहेगा, एल सी सी, साढ़े सात सेंटीमीटर कहेगा एल सी सी। कहेंगे लाइम सीमेंट कंक्रीट, हाँ आप कहेंगे सर मेरे घर में नहीं डाला जाता है लाइम सीमेंट कंक्रीट, भाई मेरे भी घर में नहीं डाला जाता है, लेकिन स्टैंडर्ड यही है तो पढ़ना तो यही है। मेरे भी घर में नहीं एल सी सी डाला जाता है, लेकिन पढ़ना है। ये क्या चीज़ है, एल सी सी है, है ना। ये क्या चीज़ है, एल सी सी है। ये देखिए, ये लगभग सब एक ही तरह बन रहा था, है कि नहीं, इसको ऊपर नीचे बनाया जाता है, ठीक है। उसमें क्या करिएगा, उसके बाद भर देना है भाई, एल सी सी है। क्या हो जाएगा ये, ये हो जाएगा आपका, क्या हो जाएगा, साढ़े सात centimetre thick, thick L C C. एक संबंध है, चार संबंध है, आठ का, है ना। क्या हो जाएगा एल सी सी। यही हम कह रहे थे, फर्श में भी एल सी सी था साढ़े सात सेंटीमीटर, यहाँ भी साढ़े सात सेंटीमीटर एल सी सी। इसके बाद ढाई सेंटीमीटर मोटा क्या हो जाएगा आपका सी सी। देखिए ढाई सेंटीमीटर मोटा क्या हो जाएगा सी सी, यही हम कह रहे थे। उसमें भी फर्श में भी ढाई सेंटीमीटर मोटा सी सी था, इसमें भी ढाई सेंटीमीटर मोटा सी सी है, है कि नहीं, चीज़ें समझ रहे हैं ना। इसीलिए हम कह रहे थे अगर छत याद किए तो फर्श याद हो गया, फर्श याद किए तो छत याद हो गया, ठीक है भाई।
है ना। क्या हो जाएगा, ढाई, ढाई सेंटीमीटर मोटा क्या हो जाएगा आपका सीसी। देखिए यहाँ से लेके आइए, हम्म, क्या हो जाएगा आपका, ढाई सेंटीमीटर थिक सीसी। एक संबंध है, दो संबंध है, चार का। कितने का हो जाएगा आपका, एक संबंध है, दो संबंध है, चार, ठीक है। उसके बाद इसमें भी सीसी का सिंबल बना देना है, इसमें भी क्या बना देंगे आप, सीसी का सिंबल बना देंगे, ठीक है। इसमें भी क्या बना देंगे आप, सीसी का सिंबल, ठीक है। देख रहे हैं स्टैंडर्ड छत क्या है, ये जो एलसीसी है ना, ये टेम्परेचर को सोखता है। जब हम फर्श बताए थे तो बताए थे आपको, ये जो एलसीसी होता है लाइम सीमेंट कंक्रीट, ये क्या करता है आपका, टेम्परेचर सोखता है। उसके बाद ऊपर क्या कर देंगे हम, फिनिशिंग कर देंगे। उसके बाद ऊपर क्या करेंगे, नहला बोलते हैं ना, उसके बाद एक, एक लाइन और चल देंगे, फिनिशिंग कर देंगे, ठीक है ना। क्या कर देंगे मेरे लाल, फिनिशिंग कर देंगे, ठीक है ना। लेके आएंगे लाइन, हाँ क्या करेंगे, finishing, F I N I S H I N G, क्या हो जाएगा आपका, फिनिशिंग हो जाएगा। लिख सकते हैं एक संबंध है चार का, क्या हो जाएगा आपका, फिनिशिंग, ठीक है। अब देखिए हम क्या कर रहे थे, ऊपर क्या है, देखिए ऊपर सबसे पहले फिनिशिंग को छोड़ते हैं। ढाई सेंटीमीटर मोटा सीसी, फर्श में भी ढाई सेंटीमीटर मोटा सीसी था, साढ़े सात सेंटीमीटर मोटा एलसीसी, फर्श में भी साढ़े सात सेंटीमीटर मोटा एलसीसी था। टू कोट हॉट बिटुमिन इसमें है, उसमें नहीं था। यहाँ दस बारह या पंद्रह सेंटीमीटर मोटा स्लैब है, वहाँ दस या पंद्रह सेंटीमीटर मोटा क्या था आपका, सैंड था, और उसके नीचे अर्थ था। तो लगभग मिलता जुलता डेटा है, इसको याद करेंगे तो उसको याद हो जाएगा, वो याद करेंगे तो ये याद हो सकता है, ठीक है। उसके बाद देखिए, उसके बाद क्या होगा, जब आप इंजीनियर बन जाएंगे, जब आप इंजीनियर बन जाएंगे तो आपकी शादी होगी, आपके लड़के भी होंगे, तो लड़के बहुत बदमाश होंगे, क्योंकि इंजीनियर के लड़के रहेंगे ना तो छत पे जाएंगे, छत पे जाएंगे तो कोई भरोसा नहीं है, वो छत से कूद जाएं। इसलिए हमको चलाना पड़ेगा यहाँ पैरापेट वाल। क्या बनाना पड़ेगा, इंजीनियर के बच्चों को बदमाशी से बचाने के लिए क्या चलाना पड़ेगा, पैरापेट वाल, ताकि बच्चे आपके इधर खेलेंगे तो इधर आएंगे तो रुक जाएंगे। पैरापेट वाल चला दिए, यानी छत से गिरेंगे नहीं, है ना। तो पैरापेट वाल चलाते हैं, इसे कहते हैं मुंडेर दीवार, यानी कि पैरापेट वाल। ये कितना सेंटीमीटर बड़ा होता है भाई, पचहत्तर से नब्बे सेंटीमीटर, है ना। बाहर लिखते हैं कितना बड़ा होता है, पचहत्तर से नब्बे सेंटीमीटर, ठीक है।
चलिए बाद में लिखेंगे, है ना। अब देखिए पैरा पैरापेट चलाए, उसके बाद यहाँ हम बनाते हैं क्या, यहाँ हम बनाते हैं इस तरह का, इसे कहते हैं कोपिंग। इसे क्या कहते हैं, कोपिंग। कोपिंग का साइज नहीं होता है। इसे बनाने से फ़ायदा क्या है बताएंगे, सारा चीज़ बताएंगे, डोंट वरी, है ना। इसके बनाने के फ़ायदे क्या हैं, नुकसान क्या है। नुकसान तो है नहीं भाई, नुकसान नहीं है, पैसा लगेगा, बाकी फ़ायदा भी इसका है। देखिए क्या फ़ायदा, ठीक है। इसे क्या कहेंगे हम, कहेंगे इसे कोपिंग कहेंगे भाई। क्या कहेंगे इसे हम, coping, C O P I N G. Coping कितना हो जाएगा भाई, एक संबंध है, दो संबंध है, चार। कोपिंग कितने का हो जाएगा, एक संबंध है, दो संबंध है, चार का क्या हो जाएगा कोपिंग। ध्यान दीजिएगा। अब ये कोपिंग ना ऐसा भी बन सकता है, ये कोपिंग कैसा बन सकता है भाई, ये कोपिंग ऐसा भी बन सकता है, एक कोपिंग ऐसा भी बन सकता है, ऐसा मतलब एक कोपिंग सीधे सीधे बन सकता है, ऐसा ही बन सकता है रेक्टेंगल में, ठीक है। तो कोपिंग का कोई साइज ना ही नहीं होता, ना ही कोई शेप होता है, बस ऐसा बनाया जाता है। ऐसा बनाने से फ़ायदा यह होता है कि जब बारिश होगा ना, जब बारिश होगा, जब बारिश होगा तो पानी इधर से आएगा और इधर गिर जाएगा, इधर से आएगा इधर गिर जाएगा। नहीं रहता तो क्या होता, नहीं रहता तो बारिश का पानी क्या होता, बारिश का पानी यही दीवार पकड़ के आता, बारिश का पानी यही क्या होता भाई आपका दीवार पकड़ के आता। तो कोपिंग बनाने से फ़ायदा, बारिश का पानी दीवार पर नहीं रिसता है, बगल में क्या होता है गिर जाता है, ठीक है। तो कोपिंग का शेप भी देख लिए और इसका कोई साइज नहीं होता, कंक्रीट का बनाया जाता है। उसके बाद इधर क्या कर देंगे हम, सेक्शन कर देंगे भाई वाल का। इधर क्या कर देंगे हम, सेक्शन कर देंगे, किसका, वाल का सेक्शन, है ना, किसका सेक्शन, वाल का भाई। चलिए वाल का सेक्शन करिए, है ना। ये क्या हो गया आपका वाल का सेक्शन, ठीक है। यहाँ क्या करेंगे भाई, अब हम यहाँ प्लास्टर करेंगे। क्या करेंगे हम यहाँ पर प्लास्टर करेंगे। देखिए क्या कर दिए, प्लास्टर कर दिया भाई।
ठीक है, क्या कर दिया हम, प्लास्टर कर दिए। इधर भी क्या हो जाएगा, प्लास्टर हो जाएगा। बस उसी को थोड़ा सा डार्क कर देना, थोड़ा सा मोटा कर देना। ठीक है, एक क्या हो गया आपका प्लास्टर। यहाँ भी होगा भाई, ये बिल्कुल होगा, यहाँ भी दीवारें हैं तो प्लास्टर होगा। ठीक है, लिख देंगे इधर हम क्या लिख देंगे, प्लास्टर। इसे लिखेंगे parapet wall, P A R A P E T, फिर क्या हो जाएगा wall, W A double L, क्या हो जाएगा आपका पैरापेट वाल। ठीक है, इसे क्या लिखेंगे, ए हो जाएगा आपका प्लास्टर, ए क्या हो जाएगा प्लास्टर, है ना, plaster, P L A S T E R, plaster, एक संबंध है चार। ठीक है, इसे क्या लिखेंगे भाई, इसे लिखेंगे वाल, है ना, ये तो सिंपल वाल है, ये तो सिंपल वाल है, तीस सेंटीमीटर है, ये पैरापेट वाल दस ही सेंटीमीटर है। ठीक है, लेकिन पैरापेट वाल कितना ऊंचा है भाई, पचहत्तर से नब्बे सेंटीमीटर है। कितना ऊंचा है भाई, पचहत्तर से नब्बे सेंटीमीटर, पचहत्तर से नब्बे सेंटीमीटर क्या है, ऊंचा है पैरापेट वाल। ठीक है, अब देखिएगा, अब इसमें मान लीजिए बारिश होगा तो बारिश का पानी निकलेगा कैसे, बारिश के पानी का निकलने का व्यवस्था चाहिए। तो देखिए यहाँ क्या करेंगे, यहाँ डॉटेड लगा देंगे, पाइप लगाएंगे, पाइप, ठीक है, डॉटेड यहाँ पाइप लगाएंगे, है ना, एकदम इसी के लेवल में, और 10 सेंटीमीटर ऊपर जाएंगे, है ना, 10 सेंटीमीटर मोटा एक और डॉटेड बनाएंगे। ठीक है, और फिर यहाँ देखिए, यहाँ एकदम सटा सटाते हुए, एकदम सटाते हुए, बस लग ये लगना चाहिए कि अलग अलग लाइनें हैं, इतना सटा दीजिए कि लगे, मतलब इतना गैप रखिएगा इन दोनों में, यानी इस, इस प्लास्टर का लाइन और ये जो ला रहे हैं आप क्या पाइप, इन दोनों के बीच इतना अंतर चाहिए कि लगे कि हाँ अलग अलग लाइन है, बाकी आपका से एकदम कम से कम जगह छोड़िएगा। ठीक है, यहाँ से लेके जाना और मिला जाना। ठीक है, थोड़ा भी यदि आप फ्री हैंड खींचते हैं ना तो पता चल जाता है, थोड़ा भी अगर आप फ्री हैंड खींचते हैं तो पता चल जाता है। ठीक है, अभी बता रहे हैं पाइप के बारे में। ठीक है, पाइप को कैसे बना रहे हैं, अब ध्यान दीजिएगा। उसके बाद इसको और नीचे तक यहाँ तक ला सकते हैं, नहीं तो ऊपर एक कंटिन्यूअस का सिंबल आप क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं। कंटिन्यूअस का सिंबल हो गया। लिखिएगा, क्या लिखेंगे इसके बारे में, लिखिएगा क्या कि 10 सेंटीमीटर डाया का, डाया का आउटलेट पाइप, आउटलेट पाइप। 10 सेंटीमीटर डाया का क्या हो जाएगा आपका, आउटलेट पाइप हो जाएगा, है ना। अब देखिएगा डॉटेड क्यों किए हैं, दीवार के अंदर डॉटेड इसलिए किए हैं कि यदि यदि छत को काटे आप, है ना, ध्यान दीजिएगा, यही दीवार है, यही दीवार है भाई, यही दीवार है, यही छत है, ठीक है, यही दीवार है और यही क्या है लगा है, छत लगा है। मान लेते कहाँ पाइप लगा है ना, छोड़िए इसको जान दीजिए। मान लेते हैं इसी पर पाइप लगा हुआ है, यही छत है, इसी छत पर क्या लगा है, पाइप लगा है, है ना, इधर तो रहेगा ना, इधर ही रहेगा। यदि आप पह-, पहले से काट देंगे तो पाइप दिखेगा नहीं, क्योंकि अभी तो इसके ऊपर और दीवार है ना, मुंडेर दीवार, पैरापेट वाल। यदि पहले से काट देंगे तो पाइप दिखेगा नहीं। यदि पाइप के लेवल से काटेंगे तो पाइप दिखेगा। यदि पाइप के लेवल से काटे हैं तो यहाँ क्या हो जाएगा आपका, पूरी पाइपें दिखेंगे। यदि पाइप के लेवल से काटे हैं इसका मतलब पूरी पाइप दिखेगी, और ये जो दीवारें होंगी ये दीवारें इतना दूर डॉटेड हो जाएंगे, पूरी पाइपें दिखेंगी, बस ये दीवारें इतनी दूर क्या हो जाएंगी, ये दीवारें इतनी दूर डॉटेड होंगी, बाकी पाइप दिखेगा। तो पाइप दिखेगा, दीवारें नहीं, दीवारें दिखेंगी तो पाइप नहीं। हम क्या दिखा रहे हैं, दीवारें दिखा रहे हैं, पाइप को क्या कर दिया, डॉटेड कर दिया, 10 सेंटीमीटर डाया का, ठीक है। तो यहाँ कंप्लीट होता है क्या आपका आरसीसी का रूफ, ठीक है। अब देखिए इसमें हम सारे व्यवस्थाएं कर दिए हैं। आपके सिलेबस में ऐसा ही छत है, कैसा छत है भाई, ऐसा छत है जिसमें से पानी निकलने का भी व्यवस्था हो, तो देखिए पानी भी निकलने का व्यवस्था, जो थर्मल इंसुलेशन भी दे, एलसीसी टेम्परेचर को भी रोकता है, जो सीलन से बचाए तो आपका टू कोट हार्ट बीट में सीलन से बचाता है। ये समझ रहे हैं? तो आपके सिलेबस में ही है। देखिए तो क्वेश्चन कैसे देगा, कहेगा कि आरसीसी का छत बनाइए, तो इसी को बना देना है, ए आरसीसी का छत, ठीक है। तो और कहे कि एक आरसीसी का छत बनाइए जिसमें थर्मल इंसुलेशन, पानी निकलने की व्यवस्था तथा सीलन की व्यवस्था की गई हो, तो यही छत बनाना है। यानी आपको आरसीसी का छत दिख जाए कहीं भी और उसके आगे कुछ भी जोड़ा हो तो यही बनाना है, क्योंकि इसके अंदर हम सारा व्यवस्थाएं कर दिए हैं, ठीक है। देखिए एक चीज़ छूट रहा था, छड़ है ना, वो कुछ भी कर सकता है। छड़ देखिए, छड़ को ना नीचे आप देखे होंगे, छड़ को जनरली नीचे के साइड में ही लगाते हैं, तो नीचे के साइड में छड़ लगाइएगा, ठीक है। देखिए कैसे भाई, एकदम एक लाइन खींच दीजिएगा, एक लाइन क्या कर देना आपको, खींच देना है, ठीक है। देखिए एक लाइन क्या कर देना आपको, खींच देना, और इधर थोड़ा सा ऐसे मोड़ दीजिएगा। अब देखिए छड़े कैसे दिखेंगे भाई, जो छत होता है ना, छत पे छड़ों की जाली बनी रहती है, छत पर छड़ों की जाली बनी रहती है, दिखाई तो दे रहा है ना, ठीक है, दिखाई दे रहा है। ये नहीं कि देखिए ये हो गया आपका जो पटरी लगाए हैं, इसी पर देखिए, इसी पे बहुत सारे छड़े डाल रहेंगे। हम इधर कितना भी छड़ डाल दें आपको क्या दिखेगा, कितनी छड़े दिखेंगे? तो आप कहेंगे सर इधर कितना भी आप छड़ डाल देंगे एक ही छड़ दिखाई देगा। सही बात है, इधर कितना भी छड़ डाल दें क्या दिखाई देगा, एक ही छड़ दिखाई देगा। तो देखिए एक ही छड़, इधर कितना भी छड़ डाल दें क्या दिखाई देगा आपको, एक ही। लेकिन इधर ऐसे छड़ की जाली बनती है तो ऐसे डाल दिए, फिर ऐसे ऐसे डालेंगे तो ऐसे ऐसे डालेंगे तो क्या दिखाई देगा, छड़े पॉइंट के रूप में दिखाई देगा, है ना। तो इस छड़ों को दिखाएंगे हम पॉइंट के रूप में। देखिए इसके ऊपर देखिए छड़ है ना, छड़ को ऐसे नहीं करना है, नीचे वाला छड़े हो गया, इसके ऊपर पॉइंट, ठीक है ना। हाँ, इसके ऊपर क्या लगाएंगे आप, पॉइंट लगाएंगे भाई। देखिए हो गया, ठीक है। अब एक को लेके आएंगे, है ना, इसका नीचे भी आप भर देना है, एक, एक दो जगह इसके नीचे भी कंक्रीट, ऐसा नहीं रहेगा कि छड़ के नीचे खाली रहेगा, नहीं भाई, छड़ के नीचे खाली नहीं रखना है, नहीं छड़े खराब हो जाएंगे, ठीक है ना। तो छड़ के नीचे भी कुछ होना चाहिए। लाइन वाले को लेके आएंगे, ठीक है, लाइन वाले को लेके आएंगे, लाइन वाले को क्या लिखेंगे, लाइन वाले को लेके आकर के क्या लिखेंगे, मेन बार। लाइन वाले को लेकर आएंगे और क्या लिखेंगे, मेन बार लिखेंगे, मेन बार क्या लिख देंगे, मेन बार। फिर पॉइंट वाले को लेके आएंगे, पॉइंट वाले को लेके आएंगे, ठीक है, और क्या लिख देंगे, डिस्ट्रीब्यूशन बार। मेन बार के बाद क्या लिखेंगे, डिस्ट्रीब्यूशन बार। मेन बार के बाद क्या हो जाएगा आपका, डिस्ट्रीब्यूशन बार, यानी जो पॉइंट के रूप में दिख रहा है, ठीक है। इसको दो को लेके आ सकते हैं, दो को लेके आ सकते हैं भाई, दोनों डिस्ट्रीब्यूशन बार है, ठीक है। तो मेन बार और डिस्ट्रीब्यूशन बार, इसका कुछ डाया होता है और ये कुछ कुछ दूरी पर लगे होते हैं, वो आपको नहीं जानना है, वो कहाँ जानना है आपका फोर्थ सेमेस्टर में जानना है, ठीक है। तो यहाँ कंप्लीट होता है कि आपका आरसीसी का छत। अब मिलते हैं अगले लेक्चर में आरबीसी के छत के साथ। इतना याद रखिए, यदि आपका इतना हो गया तो आरबीसी का छत कुछ नहीं है, बहुत आसान है, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा, आरबीसी के छत में बहुत हम कम समझाने वाले हैं क्योंकि सेम सेम इसी तरह दिखेगा, यही थोड़ा सा चेंजिंग होता है, ठीक है। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए गुड लक।